पाकिस्तान से भारत लौट आने के बाद आखिरकार अंजू का अगला अहम फैसला क्या कुछ होगा? क्या वह पाकिस्तान जाना चाहेगी या फिर दुबई की तरफ रुख करना चाहेगी अपने पाकिस्तानी शौहर नसरुल्लाह और दोनों ही बच्चों के साथ, या फिर वह अपने भारतीय पति अरविंद को एक और मौका देना चाहेगी? ये सवाल हर किसी के जहन में उठ रहे हैं। लेकिन इसी बीच देखा जाए तो अरविंद और अंजू के सुर में सुर मिलते हुए भी नजर आ रहे हैं। मनमुटाव कहीं ना कहीं दूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में अब दोनों ने एक अहम अपील भी की है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. दरअसल आपको बता दें कि बीते साल 2023 में 21 जुलाई के दिन जब पाकिस्तान के कराची पहुंची अंजू अपने पाकिस्तानी प्रेमी से मुलाकात करने के लिए, फेसबुक के जरिए दोनों की दोस्ती हुई, दोस्ती प्यार में तब्दील हो गई और ऐसे में देखा गया कि अंजू अपने परिवार को बिना बताए ही वीजा लेकर पाकिस्तान पहुंच गई और पाकिस्तान जाकर उसने धर्म परिवर्तन कराया, नाम बदल लिया और निकाह रचा लिया। अंजू का कहना साफ तौर पर रहा है भारत लौट आने के बाद कि उसने मजबूरी में यह शादी की। जिस तरह से मीडिया में खबरें चल रही थी, शादी करने की उसे कोई भी जल्दी नहीं थी। अब ऐसे में देखा जाए तो social media पर वह आलोचनाओं का सामना कर रही है। अंजू ने जिस तरीके से निकाह रचाया, वाकई में सौ सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि अंजू का पति पहले से ही था अरविंद, जिससे तलाक तक नहीं हुआ था, लेकिन पहला पति होने के बावजूद भी यह शादी टूटी तक नहीं थी। अंजू ने दूसरी शादी कर ली। ऐसे में देखा जाए तो अब यहाँ पर सवाल उठ रहे हैं कि आखिरकार अंजू तलाक किसे देगी, नसरुल्लाह को या फिर अरविंद को। खैर ये तो बात की बात है, लेकिन इस बीच यहाँ पर सुर में सुर दोनों के मिलते हुए नजर आए हैं। अंजू का जो वकील है jk saroha, जिसका साफ तौर पर कहना रहा है कि दोनों के मनमुटाव दूर हो चुके हैं और ऐसे में देखा जाए तो फोन पर भी दोनों संपर्क में बने हुए हैं। और अब देखा जाए तो दोनों ने एक ही अपील की है। अपील यह है कि social media पर जो लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं उनसे वह मांग करते हुए नजर आए हैं कि उन्हें ट्रोल ना किया जाए। अंजू और अरविंद लगातार अपने इंटरव्यूज में अपनी बात रख रहे हैं। आपको जानकारी दे दें कि social media पर ट्रोल करने वालों को अंजू ने धमकी दी है, मुकदमे करने तक की धमकी दे दी है कि जिन लोगों ने मुझे गलत कहा उनके ऊपर मुकदमा किया जाएगा। इस तरह से अंजू का कहना रहा है। social media पर आलोचना करने वालों को उन्होंने करारा जवाब दिया है कि ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो हमें बुरा भला बोल रहे हैं। मैं उन लोगों से बस ये कहना चाह, चाहती हूँ, बिना किसी को जाने, बिना कुछ जाने ऐसा नहीं बोलना चाहिए। इस तरह से अंजू ने अपनी बात रखी और उनका कहना यह भी रहा कि मेरे पाकिस्तान जाने के वक्त अरविंद को कई बातें पता तक नहीं थी, इसलिए लोगों ने बहुत बुरा भला कहा है। दूसरी ही तरफ अंजू और अरविंद दोनों का ही ये कहना रहा है कि अभी सिर्फ बच्चों को लेकर उनकी मुलाकात हुई है। अरविंद का कहना है कि ये उनका और अंजू का पर्सनल मैटर है। उन्होंने लोगों से social media पर कुछ ना कहने की गुजारिश भी की है। तो फिलहाल देखा जाए दोनों की ये, अ, जो बातचीत हो रही है उन बातचीत को लेकर उनका साफ तौर पर कहना है ये उनका पर्सनल मैटर है। और अंजू कहती हैं कि हमारे बीच जो भी बातचीत हुई है वो बच्चों को लेकर हुई है, हम दोनों ने मिलकर बच्चों का खर्चा उठाने के बारे में भी सोचा है। तो फिलहाल देखा जाए अंजू और अरविंद इन तमाम बातों पर सहमति बनाते हुए नजर आ रहे हैं। अब आने वाले समय में देखना होगा कि आखिरकार दोनों किस तरीके से यहाँ पर मिलजुल कर बच्चों के भविष्य को सु-, अ, संवारते हुए नजर आएंगे, क्योंकि अंजू ने अपने इंटरव्यू में साफ तौर पर कहा है कि वह पाकिस्तान जाए या फिर ना जाए, लेकिन वह सबसे पहले अपने बच्चों के भविष्य को संवारेगी। अंजू की पंद्रह साल की बेटी है और छह साल का बेटा है एरोन। और ऐसे में देखा जाए अंजू को लेकर ये दावे किए गए कि पाकिस्तान से वह भारत तो लौटी है, लेकिन दोनों ही बच्चों को पाकिस्तान लेकर जाएगी। अरविंद से लंबे वक्त से वह अलग रह रही है। ऐसे में देखा जाए तो अब यहाँ पर जो आपसी सहमति बनी है वो इन्हीं बातों पर बनी है कि, अ, social media पर जो लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं उनके खिलाफ मुकदमा किया जा सकता है और उनसे अरविंद भी गुजारिश करते हुए नजर आए हैं कि ऐसी बातें ना कहें। दूसरी ही तरफ बच्चों के भविष्य को संवारने के लिए दोनों मिलकर खर्चा उठाते हुए नजर आएंगे। देखना होगा कि नसरुल्लाह भारत वापस, अ, भारत आएगा या फिर नहीं। अगर आता है तो आखिरकार अंजू अपने दोनों बच्चों को लेकर पाकिस्तान जाएगी या फिर नहीं, क्योंकि नसरुल्लाह भी दोनों बच्चों को, अ, के पालन पोषण के लिए अंजू के साथ खड़ा हुआ है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।